Hello friends, welcome back to my channel. आजकल सर्दियां चल रही हैं, आंवले का मौसम है और इसका बहुत ही पौष्टिक हेल्दी अचार कैसे बनाएंगे आज हम देखेंगे। आंवला खाना सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए आप ज़रूर इसे एक बार ट्राई करें। और सबसे अच्छी बात है कि बहुत ही टेस्टी, झटपट और आसानी से बन जाएगा।
मैं हूं सीके। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना।
तो यहाँ पे मैंने करीब एक किलो आंवला ले लिया है। आप एकदम ताज़ा फ्रेश आंवला इस्तेमाल करें। अगर कहीं से भी ख़राब है या कुछ है तो वहाँ से आप इसे कट कर लीजिए। सबसे पहले आपको इसे धो लेना अच्छे तरीके से मल मल के, ताकि इसमें कोई गंदगी कचरा ना हो। अब हमें इसे बॉईल करना है थोड़ी देर के लिए। तो उसके लिए आप किसी भी पैन में, कढ़ाई में पानी डाल लेंगे और उसमें इन सारे आंवलों को एक एक करके छोड़ देंगे। गरम तेल में जब हम इसे थोड़ी देर के लिए बॉईल करते हैं तो इसके जो फाके होते हैं, यानी कि इसके जो पीसेस होते हैं, जैसे संतरे के पीसेस होते हैं, वैसे ये बिल्कुल अलग अलग हो जाता है। इस प्रोसेस में हमें करीब पाँच सात मिनट या दस मिनट भी लग सकते हैं, डिपेंड करता है आपका आंवला कितना फ्रेश है। हमें इसे तब तक बॉईल करना है जब तक इसके पीसेस आसानी से सेपरेट हो जाएं। यहाँ पर करीब सात आठ मिनट हो चुके हैं। देखिए हरे रंग के जो आंवले थे अब ये येलो लग रहे हैं, अच्छी तरीके से बॉईल हो गए हैं। आप क्या कीजिए, इसमें से कोई एक आध आंवला उसे बाहर निकाल लीजिए और देखिए कि इसके जो पीसेस हैं आपस में ये आसानी से अलग हो रहे हैं या नहीं। अगर अच्छे से अलग हो रहे हैं मतलब ये बॉईल हो चुके हैं, आप गैस बंद कर सकते हैं। लेकिन अगर नहीं हो रहे हैं तो आप थोड़ा सा इन्हें और एक्स्ट्रा टाइम दीजिए। मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर और इन्हें पकने दीजिए। फिलहाल मेरे आंवले तो बहुत ही बढ़िया से हो गए हैं। अब इसका सारा पानी हम निकाल देंगे। ये फ़िलहाल बहुत गर्म है, इसमें से धुआं निकल रहा है, तो आप इसे या तो फ़ैन के नीचे सुखा सकते हैं या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि थोड़ी देर के लिए अगर आपके घर में अच्छी धूप आती है तो वहाँ पे रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर खिड़की में रख दिया, यहाँ पे बहुत अच्छी धूप आ रही है, थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर नहीं तो आप इसे फ़ैन के नीचे भी सुखा सकते हैं, ठंडा होने तक, ड्राई होने तक। तो चलिए इसे ठंडा होने देते हैं, थोड़ा सा ड्राई होने देते हैं। उसके बाद में तैयारी करेंगे मसाले की, जो कि बहुत ही आसान है। मसाला आप नोट कर लीजिए, मैंने एक किलो आंवला इस्तेमाल किया था। यहाँ पे काली मिर्च और सौंफ को इस तरीके से थोड़ा सा भून के मैंने दरदरा पीस लिया है। ये करीब दो बड़े वाले चम्मच होंगे। साथ में अजवाइन डालेंगे एक चम्मच, एक चम्मच बड़ा वाला हल्दी और ये लाल मिर्च का पाउडर। कुछ लोग इसमें सरसों डालते हैं, राई डालते हैं, आप चाहें तो वो भी डाल सकते हैं, मेथी दाना डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक इस्तेमाल किया है। मसालों में जो चीज़ें आपको पसंद है अचार में वो सारी आप ऐड कर सकते हैं। क्वांटिटी भी उसकी कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई फिक्स क्वांटिटी नहीं होती। मैं यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। नॉर्थ इंडिया में वैसे ही बनते हैं, आप चाहें तो कोई और तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सरसों का तेल यूज़ करेंगे तो अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और सबसे अच्छी बात है कि बहुत हेल्दी बनेगा।
अब कढ़ाई में जैसे ही तेल अच्छे तरीके से गर्म होता है, याद रखिए हमेशा जब भी आप सरसों के तेल का इस्तेमाल करते हैं तो उसे बहुत ज़्यादा देर के लिए गर्म करना ज़रूरी है। जब इसमें से धुआं निकलने लग जाए तब आप गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और उसके बाद में आप इस तरीके से आंवले इसके अंदर डाल दीजिए। बहुत ज़्यादा देर के लिए हमें फ्राई नहीं करना है, बस थोड़ी देर के लिए हम इसे सौते करेंगे इसमें एक या दो मिनट। याद रखिए बहुत गर्म तेल में आंवला ना डालें। तेल को अच्छी तरीके से तपाने के बाद, धुआं निकलने के बाद फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और उसके बाद इसमें आंवले डालने हैं। ये स्टेप ज़रूर याद रखिए वरना गड़बड़ हो जाएगी। अब सारे आंवले डालने के बाद हम इसमें मसाले भी ऐड करेंगे। कुछ लोग आंवला को ज़रा सा भी सौते नहीं करते हैं, डायरेक्टली तेल में मसाले डाल के और वो मसाले वाला तेल जो है आंवले के अंदर डाल देते हैं। आप चाहें तो वैसा भी कर सकते हैं। एक और तरीका है, मैंने यहाँ पे साबुत आंवले का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इसकी फाके तोड़ सकते हैं, अलग कर सकते हैं, यानी कि इसमें छः पीस होते हैं एक आंवले में। आप पहले उन्हें सेपरेट कर लीजिए, इसका जो बीज है उसे भी निकाल दीजिए और उसके बाद में भी ये प्रोसेस कर सकते हैं। आपकी मर्जी है, आपको आंवला साबुत डालना है या फिर इसी तरीके से गोल गोल डालना है, ये कम्प्लीटली आपके ऊपर है। मैंने आपको प्रोसीजर पूरा बता दी दिया है। अब इसमें हमने डाल दिया है सारा मसाला जो हमने मिक्स करके रखा था। यहाँ पे हमारी गैस की फ्लेम बिल्कुल लो है, ज़्यादा नहीं, दो तीन मिनट हम मसालों के साथ इसे पकाएंगे, फिर इसे ठंडा होने देंगे। उसके बाद ही इसे स्टोर करने का मैं आपको तरीका बताऊंगी। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अचार बिल्कुल भी बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होगा जिस तरीके से मैंने बताया। आप अगर ऐसे बनाते हैं तो टेस्टी तो बनेगा ही, बल्कि आप ज़्यादा टाइम के लिए इसे स्टोर करके रख सकते हैं। सबसे मैंने लास्ट में डाल दिया है नमक और हल्दी, क्योंकि वो जलने लग जाएगी अगर आपने पहले डाला। खड़े मसाले आप पहले डालें और इस तरीके के सूखे पाउडर वाले मसाले आप लास्ट में डालें। अब कर देंगे अच्छे तरीके से इसे मिक्स और वेट करेंगे इसका ठंडा होने का। बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही टेस्टी बनेगा ये। चलिए हमारा ये कढ़ाई में ही ठंडा हो चुका है बढ़िया से। अब स्टोर करने के लिए अगर आपका ज़्यादा अचार है, ज़्यादा दिनों के लिए स्टोर करना है तो आप किसी कांच की या चीनी मिट्टी की बनी हुई बरनी ही इस्तेमाल करें। लेकिन अगर अचार कम क्वांटिटी में बनाया है, जल्दी खा के आप ख़त्म करने वाले हैं, तो आप प्लास्टिक के कंटेनर में भी रख सकते हैं। ऐसे आप बस इसे डाल दीजिए, दो तीन दिन इसे हिलाते रहिए थोड़ा थोड़ा। बर्नी को अच्छे तरीके से शेक करेंगे तो अच्छे तरीके से हिल जाएगा। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और फिर बस ये खाने के लिए रेडी है। आप चाहें तो अगले ही दिन इसे खा सकते हैं, कच्चा कच्चा स्वाद आता है इसका, बहुत ही बढ़िया। अगर आपको थोड़ा सा गला हुआ पसंद है तो थोड़े दिन के लिए रुक के खाइए।
देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, मुंह में पानी आ रहा है। बस गर्मा गर्म सादा पराठा हो और साथ में आंवले का अचार हो तो मज़ा ही आ जाता है। और सबसे अच्छी बात है कि आंवले का अचार बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, पौष्टिक होता है आँखों के लिए, पाचन के लिए। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए ये मज़ेदार आंवले का अचार। अगर रेसिपी पसंद आई या कोई भी चीज़ आपको इस रेसिपी में नहीं समझ में आई तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching my video. आपका दिन बहुत अच्छा गुजरे और सर्दियों में आप मज़े से अचार खाएं।